नमस्कार आदाव सच्री अकाल जैभीम जुहार मेरा नाम है नवीन कुमार मेरे पीछे जो आप द्रिश्य देख रहे हैं इसको ठीक से देखिए और फिर तै कीजिए कि इन्हें कामडिया कहा जाना चाहिए या फिर ये आतंकी हैं आप तै कीजिए कि ये धार्मिक लोग है या इनसे देश की शान्ती सुरक्षा भाईचारे को खत्रा है ये कमाल की बात है कि ये सब कुछ पुलिस की नजरों के सामने हुआ प्रशासन की नजरों के सामने हुआ कहानी क्या है आप सुनेंगे तो दहल जाएंगे हरिद्वार जा रहे हैं कावडी आपको पता है सावन का महीना है जल उठाने के लिए जा रहे हैं और वापस आकर अपने गाओं कस्बे खेडे में मंदिरों में जल चढ़ाएंगे ऐसा ही एक दल जल लेकर लौट रहा था और मेंगलोर के पास हरिद्वार के पास एक जगह है वहाँ आराम कर रहा था वहाँ एक साहब अपनी गाडी बैक करने की कोशिश कर रहे थे और बैक करने के दरमयान उनकी गाडी एक कावड को बस छू जाती है और इसके बाद तो कावडियों का घुसा सातवे आसमान पर जा पहुचता है गाडी में बैठा हुआ शक्स एक मुस्लिम है उसके सिर पर टोपी है आप समझ सकते हैं कि इसके बाद वहाँ क्या हुआ होगा और इसके बाद वहाँ कैसे वो खत्रे में आहे होंगे पूरा विजवल आप देखिया और उसके बाद फिर समझीए कि किस तरीके के माहौल में किस तरीके से इस देश के लोगों को एक दलदल में धकेला जा रहा है एक भीड में तब्दील किया जा रहा है और कौन लोग इसके लिए जम्मेदार है तो सबसे पहले तो जो काल चल हुआ था उन सब को गारी से कावडिया खीच लेते हैं हिलाने लगते हैं जबर दस्ति उन को खीच कर बाहर निकाला जाता है और इसके बाद इसके बाद जो होता है वो देख कर आपका दिल धहल जाएगा उन सज्जन को किनारे खड़ा किया जाता है और कावडियों, माफ कीजिएगा इन आतंकवादियों की टोलियों ने गाड़ी को हिलाना शुरू किया उनकी नियत खराब थी गाड़ी को हिलाने के बाद भी वो नहीं मानते इन आतंकवादियों की टोली गाड़ी को पलट देती है और गाड़ी पूरी तरीके से उल्टी हो जाती है तहस नहस कर देती है लाठी निकाल लेते हैं कावडियों जरा कलपना करके देखिए कि जिनके कावड चू जाने से उनको दिक्कत हो रही थी कह रहे थे कि हमारा तो भंग हो गया है वरत उनको पीटने से कोई दिक्कत नहीं हो रही थी गाड़ी पलटने से कोई दिक्कत नहीं हो रही थी एक मुसल्मान को छूने से कोई दिक्कत नहीं हो रही थी लेकिन बात यहां खतम नहीं होती है इसके बाद ये आतंकवादियों की भीड वो शक्स के पीछे पड़ जाती है जो गारी को चला रहे थे और इसके बाद शुरू होती है उन पर लाठी डंडों कुरसियों की बोचार जिसके हाथ में जो आया उसी के साथ उन पर तूट पड़ता है पुलिस वाला देखता रहता है चुपचाप वो कम पड़ जाता है इन आतंकवादियों की भीड के सामने वो कुछ लोगों को रोकने की कोशिश भी करता है लेकिन लोग कुछ भी सुनने को तयार नहीं है यह सर्फिरे गुंडों मवालियों आतंकवादियों की भीड थी जो अपने आपको कावडिये कह यह कहते हैं कि हम धर्म के रख्षक हैं लेकिन असल में यह इंसानियत के भख्षक हैं यह लोक्तंत्र के भख्षक हैं यह मानौता के बुनियादी उसूलों के भख्षक हैं यह भख्षक हैं उस भाईचारे के विचार के जिस पर हर एक धर्म दुनिया का खड़ा होता है यह अ आखिर किसके दम पर यह उचलते हैं इसके लिए आपको मैं एक ट्वीट पढ़के सुनाता हूं जो उत्तराखंड के डीजी पी ने ट्वीट किया था और उत्तराखंड के डीजी पी ने क्या ट्वीट किया था शिव भक्तों की सुरक्षा और सहयोग के लिए हम प्रतिबद् में पुलिस विवस्थाओं के समीक्षा को लेकर हरिद्वार पहुचकर कावड यात्रा पर आयश्यू भक्तों से उनकी यात्रा की अनुभव पूछे और उन्हें उत्तराखंड पुलिस की ओर से पूरी सुरक्षा और सहयोग का आश्वासन दिया आप सोचिए और कलपना कीजिए कि सहयोग और सुरक्षा की जो जरूरत है वो कावडियों को है या फिर उन लोगों को है जिनके लिए यह कावडिया किसी आतंकवादी में तब्दील हो गया है हमने कुछ दिन पहले आपको एक वीडियो दिखाया था उत्तर प्रदेश का वो तस्वीर थी वो वीडियो आपने दिखाया था आपको कि आधी पूरी सड़क कावडियों के लिए घेर दी गई है बैरिकेटिंग करके उस पर कोई और नहीं चल सकता बेशक कावडिये ना हो दिन के समय जब हमने वह शूट किया था तब चार कावडिये भी उस पर नहीं रहा था बावजुद इसके उस सड़क को घेर के रखा गया था लेकिन ये जो द्रिश्य हमारे सामने आया है वो दिल दहला देता है वो बताता है कि धर्म और राजनीत के बीद चोगाल मेल हुआ है उसमें आदमी को भेड़ बकरियों और भीड में तबदील कर दिया गया ह हमको एक जलाब राक्षस में तबदील किया जा रहा है और हम मान रहे हैं कि यह धर्म है यह धर्म नहीं है बाबू यह धर्म है सोचना पड़ेगा कि धर्म का चोला हमारे माथे पर डाल कर हमसे जो करवाया जा रहा है क्या हम उसी के लिए बने हैं और क्या यही धर्म की कित वो कहते हैं कि सबको साथ लेकर चलो उनकी बारात में तो भूत पिशाच तक गए थे और ये आतंकवादी ये आतंकवादी एक मुसल्मान की गाड़ी पर उस पर तूट पड़ते हैं नोचने लगते हैं लाठिया चलाने लगते हैं दुश्टता करने लगते हैं और ये कहते ह कि हम शू के भक्त हैं यह कुछ भी हो सकते हैं शू के भक्त नहीं हो सकते हैं यह अतंकवादी हो सकते हैं यह गुंडे हो सकते हैं यह मवाली हो सकते हैं यह सर्फिरे हो सकते हैं लेकिन किसी भी दिन किसी भी दिन यह लोग जो अपने आपको कावडिय कहते हैं यह शू के भक् करने के लिए कर्सियों पर मैठाया गया वो कोडी का वडियों पर फूल मरसा रहे हैं वह तो सबकों पर बैरिकेटिंग कर रहें वो सब कर रहें तो हमको कोई दिक् Dubai नहीं है बलकि में अच्छा लगता है हमारी राजनीट को सूट करता है इस से हम आगे बढ़ेंगे लेकिन जरा सोचिएगा उस इंसान के बारे में उस बजर्ग के बारे में आप देख लीजिए वह बजर्ग हैं वहाद चोड़ रहा हैं वह भाग रहा हैं लेकिन इना तंकवादियों की भी उन पर कुरसियां फेकती हैं लाठियां फेकती हैं थपड मारती है यह बेशर्म कावडिये जो बजर्ग को थपड मारते हैं निहत्थे आदमी पर तूट पड़ते हैं यह भेडिये हैं यह कावडिये नहीं भेडिये हैं और इन भेडियों से इस देश की अमन चैन को इस द दरिंदों से इस देश को बचाया जाना चाहिए, आपके आसपास ऐसे लोग मौजूद हैं जरा गोर से देखिए और समझिए कि वो क्या करना चाहते हैं, वो इस देश को कहा ले जाना चाहते हैं, वो हमारे और आपके साथ क्या सलूक करना चाहते हैं उनके दिल में कितना जहर भड़ा हुआ है इसका विरोध कीजिए इसलिए विरोध मत कीजिए कि ऐसा सलूक हुआ है इसलिए विरोध कीजिए कि कल को वहां आप पी हो सकते हैं ये भूल जाईए कि ऐसा उनके साथ इसलिए हुआ कि वो मुसल्मान थे, नहीं साथ, जब देश के नागरिकों को भीड में तब्दील किया जाता है न, तो हिंदू हिंदू नहीं और मुसल्मान मुसल्मान नहीं बचता, सब कुछ भीड अपने हिसाब से नियंतरित करती है, आपको याद होगा सुबोद सिंग की हत्या, इंस्पेक्टर सुबोद की हत्या, वो तो हिंदू थे, ऐसे ही भक्तों ने, ऐसे ही हिंदू वादियों ने, ऐसे ही कट्टर पंथियों ने, उसे मार डाला था, और इसके बाद मुख्यमंत्री ने क्या कहा था, कि हम गव माता क कि सुरक्षा के लिए काम करेंगे कुछ भी नहीं किया था उन्होंने सुबोत सिंग के नाम पर लेकिन यह पहली घटना नहीं है और यह आखरी घटना भी नहीं है यह वैसी ही घटना है जैसे तबरेज तो पता चला कि ये गाड़ी मुसल्मान की नहीं, ये हिंदू की है मतलब कामडियों ने नफरत के मारे जिस मुसल्मान को पीटा, गाड़ी पलट दी, नुकसान पहुचाया, लाठिया भांजी वो दरसल एक हिंदू की कार है कलपना करके देखिए, कि अगर उसमें प्रताप सिंग बैठे होते, तब भी क्या इन आतंकवादियों का, इन दरिंदों का, इन भेडियों का सलूक यही होता बिलकुल होता, क्योंकि भीड के लिए ना कोई हिंदू होता है, ना कोई मुसल्मान होता है उसके लिए आप सिर्फ उसके मन औरंजन का सामान है, यह खुंखार लोग, यह खुंखार सोच, यह जाहिलाना सोच, इस देश को किसे दिन बहुत बहुत बर्बाद कर देगी इसके पहले कि सब कुछ बरबाद हो जाए इसके पहले कि हमारे बच्चे खत्रे में आ जाए इसके पहले कि हमारे बजर्ग माबाप खत्रे में आ जाए इसके पहले कि हमारे भाई बहन खत्रे में आ जाए जागिए आवाज उठाइए और दरिंदों को दरिंदा करिए इस वीडियो में इतना ही लेकिन अगर आपने आर्टिकल 19 इंडिया को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फॉरण कीजिए बेल आइकॉन दबाई ए घंटी जैसे आकरेती लाइक कीजिए और कमेंट करके बत बते प्रवल्ड़ ए तक मेंटी जैसे यूरण कीजिए आपने तक सानश करने इस वीडियो मेंटे आपने कीजिए और आपने कीजिए यूर।